दोस्तों ZTV पर प्रसारित हुआ सीरियल भाग या लक्षमी तो आप सभी देखी रहे होंगे जिसमें आपको बेहधी टैलेंटेड और हैंसम अभीनेता रोहिद सुचान्ती नजर आ रहे हैं जो सीरियल में अपनी आक्टिंग और अपने एक्सप्रेशन के साथ साथ अपने है प्रसारित अपने लगा लक्षमी तो आप इस वीडियो के एंड तक बने रहे हैं पर उससे पहले अपने फैवरेट अभीनेता रहे हैं नहीं न तो इसलिए अगर आप भी इनके पहले और आखरी प्यार से रूबरू होना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के एंड त पर उससे पहले अपने फैवरेट अभीनेता रोहित सुचंती के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना न भूलें जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभीनेता रोहित सुचंती इन दिनों भाग लक्षमी सीरियल में रिशी ओबराय के किरदार को निभा रहे हैं जिसमें अक्टिंग और इनके हैंडसम लुक को दर्शकों द्वारा काफी पसंद किया जाता है वही अगर बात करें इनके पहले प्यार के बारे में तो आपको बता दें का पहला प्यार अभीनेतरी सुचंती रोडे हैं जी हाँ बदादे रोहित सुचंती की सुचंती से मुलाकात बिग बॉस के सीजन 12 में हुई थी और इसी सीजन के दौरान ही रोहित सुचंती ने सुचंती से दिल लगा लिया था इतना ही नहीं ये तो इनके खुबसूरती और इनके नेचर पर फिदा हो गये थे इसकी वज़ा से ये उनसे बेहत प्यार करते थे और इन्होंने बिग सिर्फ अपना दोस्चंती हूँ बस कुछ इसी तरह से रोहित सुचंती का ये पहला प्यार पुरी तरह से अधूरा ही रह गया था वह अगर बात करे अभीनेता रोहित सुचंती के आकری प्यार के बारे में तो आपको बता दी कि इनका आखरी प्यार भाग लक्षमी सीरियल में नजर आ रही अभी नेतरी ऐश्वर्या खरे हैं जो इस सीरियल में लक्षमी के किरदार को निभा रही है और यही इनका आखरी प्यार है जिन से बेहत प्यार करते हैं जहाँ पहले तो रोहित की अश्वर्या खरे से तोस्ती हुई और इसे सीरियल में इरोरे इनसे कब दिल लगा लिया इन्हें पता ही नहीं चला वहीं अभिनेतरी अश्वर्या खरेवी अभिनेता रुहित सुचंती से बेहत प्यार करती है और उनका ये प्यार इन खुबसूरत तस्वीरों में साव जलकता भी है लेकिन अफसोस जब इनसे इस रिष्टे के बारे में पूछा गया तब दोनों नहीं अपने इस रिष्टे को महस दोस्ती का नाम देकर चुपी सादली तो दोस्तों आप अभी नेता रुहित सुचंती के पहले प्यार और आखरी प्यार के बारे में जानकर क्या कहना चाहेंगे आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथी टीवी जगत से जुड़ी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें